जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 और 12 नवंबर के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से हम इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए सबसे पहले हम इन दो दिनों की तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 11 नवंबर की बात करें तो ये कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि का दिन है और इस दिन वैधृति नाम का योग रहेगा। उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र है, बुधवार का दिन इस दिन है और चंद्रमा दोपहर तक सिंह राशि में रहेंगे, उसके बाद कन्या राशि में चले जाएंगे। सूर्य तुला राशि विशाखा नक्षत्र में चल रहे हैं। इस दिन अगर चंद्रमा की स्थिति की हम बात करें तो चंद्रमा भी इस दिन तुला चंद्रमा सिंह राशि में बैठे हुए हैं। बहुत अच्छे योग इस दिन बन रहे हैं एकादशी के दिन। एक तो इसको रमा एकादशी कहा जाता है और सर्वार्थ सिद्धि योग इस दिन बन रहा है। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं है, लेकिन सर्वार्थ सिद्धि योग का मतलब होता है कि पूरे दिन आप किसी भी चीज़ की खरीदारी या शुभ कार्य कर सकते हैं बिना मुहूर्त देखे। 12 नवंबर ये कृष्ण पक्ष के गुरुवार का दिन है, द्वादशी तिथि है, हस्त नक्षत्र रहेगा। विष्कंभ और प्रीति ये दो नाम नामक योग बन रहे हैं। चंद्रमा कन्या राशि में है, सूर्य तुला राशि विशाखा नक्षत्र में बैठे हुए हैं। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब इनके आधार पर हम जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो इन दो दिनों में चंद्रमा दो भावों में जाएंगे, यानी दो भावों को सक्रिय कर रहे हैं, सातवें भाव को और अष्टम भाव को, यानी आपके दाम्पत्य जीवन के भाव को, आपके बदलाव के घर के भाव को, आपके आयु के भाव को। इन्हीं के अनुसार इन दिनचर्याओं में परिवर्तन भी होगा। लेकिन एकादशी का दिन भी इस दिन है, 11 नवंबर के दिन एकादशी तिथि है, जो बेहद खास एकादशी होती है। इसे हम रमा एकादशी के नाम से भी जानते हैं और ये चतुर्मास की अंतिम एकादशी है। तो ये बेहद खास दिन आपके लिए रहने वाला है। सबसे पहले राशिफल के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद एकादशी तिथि के बारे में जानेंगे। तो जो 11 नवंबर का दिन है, ये सप्तम भाव में यहाँ चंद्रमा की स्थिति रहेगी। तो इस दौरान जो साझेदारी में काम करते हैं, बिजनेस करते हैं, उनके लिए बेहद अच्छा समय रहेगा। बिजनेस बहुत अच्छा आपका चलेगा, आपका काम में मन भी लगेगा और आपके पार्टनर के साथ, जो आपका बिजनेस पार्टनर है उसके साथ आपको थोड़ा सा संयम से पेश आना होगा, क्योंकि मतभेद जैसी स्थिति हो सकती है। तो थोड़ा सा ध्यान रखें, अपने काम में पारदर्शिता बनाकर रखें, कोई बात छुपाएं नहीं। जितने ज़्यादा आप अपने पार्टनर के साथ आप पारदर्शिता रखेंगे, यानी हर बात को साझा करके रखेंगे। कोई भी निर्णय लेने से पहले अपने बिजनेस के से जुड़े हुए जो भी निर्णय लेने हैं, पार्टनर की रजामंदी से अगर आप लेंगे तो पार्टनर मजबूती के साथ खड़ा रहेगा। आपका जो जो आपका बिजनेस है वो बड़ी ही रजामंदी उसमें रहेगी। दाम्पत्य जीवन में आपका जीवन साथी सहयोग करता हुआ दिखाई देगा, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। आप दोनों के बीच में प्रेम और भी अधिक मजबूत होगा, संबंध और भी अधिक मजबूत होंगे। इस दौरान आप अपने विचारों को किसी के सामने भी अगर आपको विचार प्रकट करने का मौका मिलता है तो स्पष्टता से अभिव्यक्त करने हैं। सोच समझकर बोलना है, क्योंकि आपके विचारों को गौर से सुना जाएगा। आप अपने रास्ते पर अड़िग रहेंगे, चाहे कितनी भी आपके रास्ते में कोई रोड़ा अटकाने की कोशिश करे, और आप आगे बढ़ना जारी रखेंगे। इस दौरान आप अपने जो काम हैं उनको सही समय पर पूरा करवा पाएंगे। किसी भी कीमत पर अपने लक्ष्य को पाने की आशा नहीं छोड़ेंगे। स्थितियां अच्छी बन रही हैं। वित्तीय स्थिति की स्थिति अगर हम देखें, इस चीज़ को देखें तो कार्यालय में अपने सहकर्मियों की से अगर कोई अफवाह चल रही है तो उसको नज़रअंदाज ना करें। उसकी सबसे पहले आप सही जानकारी लें, थोड़ी सी सावधानी आप बनाकर रखें। सोच समझकर लोगों के सामने आप अपनी आवाज़ रखें, क्योंकि कोई आपका साथ काम करने वाला साथी आपको धोखा दे सकता है इस दौरान, ऐसी संभावनाएं बन रही हैं, या फिर कोई झगड़ा खड़ा कर सकता है। तो ऐसे झगड़ों से दूर रहें, झगड़ों में बिल्कुल ना पड़ें, क्योंकि ये झगड़ा आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं रहेगा। और किसी भी व्यक्ति पर बेकार की टिप्पणी तो बिल्कुल भी ना करें। इस दौरान आपको अपने परिवार की तरफ से कोई सदस्य आर्थिक सहयोग दे सकता है। अगर आपको आर्थिक सहयोग की ज़रूरत थी तो निश्चित रूप से परिवार का ही कोई व्यक्ति देगा, जिससे आपको सुकून मिलेगा। अगर आपने अपने रिश्तेदारों से कुछ पैसा लिया हुआ है तो वो आपको इसे चुकाने के लिए समय भी दे सकते हैं। और ये भी हो सकता है कि आपका वो रिश्तेदार ये भी कह दे कि आप भूल जाइए इस पैसे को, आप मत दीजिए। तो ऐसी जो स्थितियां हैं वो निर्मित होती हुई दिखाई दे रही हैं। किसी भी सहायता के लिए आप, आपके लिए आपके अपने खड़े रहेंगे। अब अगला दिन होगा, चंद्रमा जो है आपके अष्टम भाव में चले जाएंगे। तो यहाँ एक तो स्वास्थ्य का आपको बहुत ध्यान रखना है। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां इस दिन आपको देखने को मिल सकती है, तो सेहत का विशेष तौर से ख्याल आपको रखना है। लेकिन ये जो आठवां भाव है ये गुप्त धन प्राप्ति का भाव भी होता है, अचानक से धन प्राप्ति का भाव भी होता है। तो यहाँ आपके लिए देखिए गुप्त धन प्राप्ति का योग जरूर बना हुआ है। अब गुप्त धन क्या होता है, ऐसा नहीं कि आप कहीं से खोद कर निकालेंगे, ये ऐसा पैसा होता है जो आपको अचानक से मिल जाता है। यानी हो सकता है कोई व्यक्ति अपनी प्रॉपर्टी आपके नाम कर दे, कोई आपको अपनी प्रॉपर्टी में से ज़्यादा हिस्सा आपके नाम कर दे, या फिर आप कहीं जहां आप कुछ ऐसा कमीशन का काम करते हो वहां से आपको ज़्यादा कमीशन मिल जाए, यानी जो धन आपको पता नहीं है कि ये भी आपको मिल सकता है, ऐसा धन आपको कहीं से प्राप्त हो सकता है। जो सरकारी नौकरी करने वाले लोग हैं उनके लिए ज़बरदस्त योग इस तरह के धन के बने हुए हैं, तो उनके लिए जो ये स्थिति है ये काफ़ी अनुकूल रहने वाली है। अब प्रेम जीवन और पारिवारिक जीवन की बात करें तो आप अपने परिवार के साथ बड़ी अच्छी बॉन्डिंग कर पाएंगे, खर्चे का योग भी है, कुछ खरीदारी आप कर पाएंगे, अपनी रुचियों को पूरा कर पाएंगे, पुराने दोस्तों से मिलेंगे जिनसे आपका मन बड़ा प्रसन्न रहेगा, दोस्तों से मिलने जुलने का अवसर आपको प्राप्त होगा, तो ये खुशियाँ भी आपको इस दौरान देखने को मिलेंगी। स्वास्थ्य की दृष्टि से अगर इन दोनों ही दिनों को देखा जाए तो एक तो आपको अगर पहले से कोई परेशानी चल रही है तो उस परेशानी पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता होगी, और लंबे समय से कोई परेशानी है तो दूसरी बीमारी को जन्म दे सकती है, तो उसका ध्यान रखें। अब रमा एकादशी की हम बात करते हैं। देखिए ये बहुत अच्छा समय चल रहा है, दिवाली का ये समय है, और ये जो रमा एकादशी है इसका बहुत महत्व होता है, क्योंकि ये कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी है, कार्तिक मास की अंतिम ये एकादशी है, ये जो अधिक मास चल रहा था इसकी अंतिम एकादशी है। कई जगहों पर इस दिन लक्ष्मी पूजा की शुरुआत होती है और इस दिन से अगर ये व्रत किया जाता है तो इस व्रत से ब्रह्म हत्या जैसे महापाप से भी मुक्ति मिल जाती है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना की जाती है और इस दिन आप भी भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करें। ये दिवाली से चार दिन पहले आती है, सुख सौभाग्य देने वाली होती है। इस दिन भगवान केशव का पूजन किया जाता है। भगवान विष्णु की परम कृपा से आपकी सभी इच्छाएं पूरी होती हैं। तो आप इस दिन देखिए क्या करें, आप इस दिन एक तो भोजन ना करें, क्योंकि इस दिन भोजन करना शुभ नहीं माना जाता है। व्रत अगर आप करते हैं, और अगर आप व्रत नहीं करते हैं तब भी आप पूजन जरूर करें इस दिन। इस दिन पूजन करने से और जो भगवान विष्णु का मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का जप करने से उनकी कृपा आपको प्राप्त होती है। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।